Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Aadhar card के pdf का password कैसे पता करें। अगर आपके पास कोई Aadhar card का pdf है, उसका आप password भूल गए हैं और आप उसको ओपन करना चाहते हैं तो कौन सा आपको password डालना है, कैसे आप उसको ओपन करेंगे, ये इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। और इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो Aadhar card का pdf है वो हंड्रेड परसेंट ओपन हो जाएगा, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल में हूँ और यहाँ पर मेरे पास Aadhar card का pdf है, ये आप देख सकते हैं। और जैसे मैं इसको ओपन करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मुझसे password मांग रहा है। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि यहाँ पर मैं क्या password डालूँ, मैंने कभी password इसमें क्रिएट भी नहीं किया था, तो समझ में नहीं आता है कि क्या password डाला जाए, कैसे ये ओपन होगा। तो आप लोग इसको ओपन कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको आ जाना है क्रोम ब्राउज़र में और यहाँ पर देखिए बहुत सारे लोग ये ट्रिक बताते हैं कि आप चले जाइए लॉस्ट माई पास वेबसाइट पर। ये एक वेबसाइट है, यहाँ पर आप अपने किसी भी डॉक्यूमेंट का password वगैरह पता कर सकते हैं। ऐसा ये वेबसाइट क्लेम करती है, लेकिन ये जेन्युइन है या नहीं मुझे नहीं पता। मैंने ट्राई किया था लेकिन ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था और इसमें ये पैसे भी मांगता है। तो इस प्रकार से आपको बहुत सारे लोग ट्रिक बताएंगे कि यहाँ से जाकर password रिकवर कर लीजिए, ये कर लीजिए। तो आपको ये सब बिल्कुल नहीं करना है। आपको सिंपली से क्या करना है, यहाँ पर आकर सर्च कर लेना है Aadhar card pdf password format. Okay, तो जैसे आप ये सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ आ जाएगा एक combination of the first four letter of your name written in capital name as mention in Aadhaar card and your year of birth. ये बोल रहा है कि आपके Aadhar card का जो password होता है उसमें आपको अपने नाम का पहला चार अक्षर कैपिटल लेटर में डालना होता है। उसके बाद आपको अपने जन्मदिन का जो साल होता है वो डालना है। सपोज़ आपका नाम सोनू है और आपका जन्म हुआ था दो हज़ार सात में, तो आपको अपने Aadhar card के pdf में जो password डालना है वो डालना है एस ओ एन यू। तो आपके नाम का जो पहला चार अक्षर है वो डाल दीजिए कैपिटल लेटर में। उसके बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ का साल है दो हज़ार सात वो डाल देना है। उसके बाद आपका Aadhar card का pdf ओपन हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ अपने pdf में। तो यहाँ से मैं अपने pdf पर क्लिक कर लेता हूँ और इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर जिस प्रकार से मैंने आपको बताया है सेम उसी प्रकार से मैं password डालकर ट्राई करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने password डाल दिया है। अब मैं श्योर नहीं हूँ कि ये मेरा ही Aadhar card का pdf है या किसी और का। तो यहाँ पर मैं ओपन पर क्लिक करता हूँ। तो अभी देखिए ये जो password है वो इनकरेक्ट बता रहा है, क्योंकि मैंने कहा था कि मुझे श्योर नहीं है कि ये मेरा ही pdf है, लेकिन मैंने जो password डाला वो सही है। जो मैंने आपको बताया उसी प्रकार से आपको password डालना है, तो आपका pdf ओपन हो जाएगा। फिलहाल मेरा ये pdf नहीं है क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों का Aadhar card का pdf डाउनलोड किया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसमें से कौन सा मेरा है मुझे कंफर्म नहीं है, बहुत सारे pdf हैं। तो आपको उसी फॉर्मेट में password डालना है, फिर आपका Aadhar card ओपन हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।